सब्सक्राब करें अपने यूटिव चैनल लानमोट मेडिसिन को और बैल आइकन दबाएं लेटेस नोटिफिक्स पाने के लिए वालकम फ्रेंट्स सुवागतम दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा महत्पून होने वाला है यह वीडियो दो तरफा महत्पून होगा पहला वह व्यक्ति जो नई वेडिकल इस्टोग खोलना चाहते हैं उस मेडिक इस्टोग पे कौन-कौन सी दवियां रखते उसके लिए ताथा दूस्ते वे सभी व्यक्ति जो मेडिसिन की जानकारी रखते हैं कुछ प्रेक्टिस करते हैं क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं लग बग उन सभी परकार आपके ग्रुप को बारे में डिटेल बताऊंगा उस गुरुप में आने वाली दवाओं के बारे में डिटेल बताऊंगा जो सामयने सभी बीमारियों में दी जाती है इसमें 20 गुरुप है तदा 160 से भी जादा दवईया है और इस कारण से हो सकता वीडियो थोड़ा लंबा भी हो जाए अगर आपको पूरी जानकरी चीए तो वीडियो को अंत्रक देखें आपको 160 से भी ज्यादा दवईयों की जानकरी एक ही वीडियो मिल जाएगी और इस तरह का वीडियो यूट्यूप पर यह पहला वीडियो है तो बीना समय का वाए वीडियो को आगे बढ़ा लगब को एक सोशार से भी ज्यादा अलग-लग दंगों के बार में हम जानेंगे इस काढ़क से मैंने सब्धी दमों को अलग-वीडियो में बॉल जा लेते को मिनेशन के दमाइं है उसमें आईबो प्रूफें तता परा सिव घ्रं नियुक्ति लिए रखनी होती है और इन दबाओं का जो पर्यां और साथ कॉम्पीनेशन ने इसके लाब को सिंगल साल्ट भी रखना होता है क्योंकि कई बार से कुछ लोग एलर्जिक होते तो उन्हें परसीटेमोल कॉम्बिनेशन वाली दवा नहीं देनी होती है और अब किसी व्यक्ति को सामेने दर्द के अलावा किसी प्रका कर दर्द हुआ है जैसे मास पेशियों में खिचाव हो गया उसके लिए डाइकलोफिनेक परसीटेमों त दवा या किसी व्यक्ति को दर्द के साथ सुजन भी है तो उसे एकलोफिनेक परसीटेमों तो तो यह इस तरह की दवा देते और जो सेरीशन को ठीक करने के लिए प्रियों में लाइं जाती है इसको सेपरेट अकेले भी आपको रखना है जैसा भी हमने जाना था किसी को पर नात का दर्द उसके लिए आपको कीटो रोल एक टेबलेट रखनी है चाहती मेफेनेमिक नाम की टेबलेट है मेफेनेमिक एसीड जो आपको दर्द में काम करती है और बुखार में बहुत अच्छा असर गरती जब पैदा सेटमों देने से बुखार ठीक नहीं होता तो करण दवा है जो बुखार में भी फायदा करती हुआ होती है नीमेशूलाइड यहां कुछ दवाइं है जो पेनखिलर वह आपको मेडिकली स्ट्रोफ रखना आवशक है और यहां जो मैं बता रहा हूं यहां पर सिब जो साल्ठ में उसको बता रहा हूं क्योंकि मेडिकली स होता है जिससे कि प्रोफिट भी अच्छा और मरीज को भी बीमारी जल्दी से टीक हो जाए इस कारण से जो भी आपके एरियम में ब्रांडेट जन्रिक दवा चल रही है उसे आप ले सकते हैं अगले जो गुरूप है वह है एंटी एलर्जी ग्रूप किसी को एलर्जी हो नहीं होती है इसके अलावा कुछ स्टेरोइड मेडिसिन जैसे डेक्सा मेथा सोन बीटा मेथा सोन तब प्रेंडी सोल यह रखनी होती है और एलर्जी का नाम आती है एक टेबलेट तो प्रमुक आएगी वह है एविल टेबलेट इसको आप ब्रैंड एडी रखे ज्यादा म मेरीज को काम आती है और अगली जो दवा है वह एंटी एलर्जी के रूप में रखने वाली वह है एंटी कोल्ड टेबलेट यहां जो काम को ठीक करने वाली टेबलेट होती है इसके अलगले कॉमपोजीशन में आपको बता देता हूं पैरासेटमोल श्यूदो एपीड्रीन तरह पहली एफरीज इसी में पैरासेटमोल सेटेड्रिस जीन ओंफ मेश्यूद आगला ग्रोप हैं एंटिस पास्मॉठिक मेडिसिन जो दमयां पीट दर्द को ठीक हैं नेलित दी जाती है उसमें भाय चैकलियोट इनतैडेल्स एकॉमप्यs परमूप है यह तिनों ही दवाईयां पेट दर्पूर ठीकने के लिए दी जाती और सबसे इसमें जो सुपीरियर है मैं फिर निमिक तता डॉटर वैन यह कॉम्बिनेशन की टेबलेट है अगला गुरूप है गेस्टी टाइटिस के लिए पेट मगर किसी को गेस बन गई हो उसमें कौन सी दवाईयां दी जाए जो हमें रखना आवेशक है उसमें जिन टेक इसकी ब्रैंड नेम होती है इसे आप जिन टेक नाम सही करीदें काफी अच्छा इसका असर है और इसके अलाव जो दूसरी दवाईयां है उसमें ऑमेप्राजोल पेंटाप्राजोल यह कैप्सूल साथ ही बनती उसके साथ में आहनाल नहीं होने की इस्तित होती है इसलिए कुछ पीने की दवा ren点ि दि चैनल सब्सवाय इसको रोखने के लिह दिया जाता है इसमें जिसको आप सभी रेगलान टेबलेट के नाम से जानते हैं और कुछ दोसिश है पेरिनों टेबलेट के नाम से भी जानते हैं दूसरी दवा है डॉम परिडोन टेबलेट तता लाश्ट दवा है और नेल सेट्रोन टेबलेट यह तीनों ही दवाईयां उल्टी को रोखने के लि तकलिफ वहाद दूर हो जाते अगली बार आपके मेडी इस्टोर पर जरूर से आएगा आपके क्लिनिक पर जोर से आएगा इसमें प्रोकुलोर्ड पुमाजिन मेडिसिन होती है और दूसरी जो दवा है वह सिनारजीन जी टेबलेट बीटा यहां पर सिनारेजिन टेबलेट की 25 मिलेगाम की सफीशेंट है साथ बीटा हेस्टिन टेबलेट है इसकी 8 मिलेगाम ताथ 16 मिलेगाम यह दोनों ही इस्टेंट आपको रखनी होती जो मरीज को आवस्चक तोनों सार दी जाती है अगलेदा गुरूप है डाहेरिया दस्त को रो सिलस होता है यहां दवाईयां दस्त को रोकने के लिए दी जाती है अगला गुरूप है कॉंस्टिपेशन के लिए यदि किसी व्यक्ति को कब्ज होगी उन्हें किया दिया जाएगा वह भी दवा होना जरूर ही उसमें टेबलेट ता सस्पेंशन सभी हमें रखना होता है ट क्रीमाफिन लिक्वीड जो सिर्फ पीने कि आती है इसके लाव लेक्टूलूज हो सकती है एक को मिल्क ओफ मेगनेश यहां सोडियम पिकोसुलेट होता है यहां पावरफूल लेक्जेटिव दवा है जो अन्य दवाँ के काम नहीं करने पर दी जाती है और किशी को इंस्ट की लिए जाता है इसमें जो टेबलेट है वह है अलप्रा जो लाम टेबलेट जिसको आप ट्राइक का नाम से जानते यह 0.25 मिलिगां तथा 5 मिलिगां दोनों ही आती दोनों ही आपको रखना आवे सके और इसको बिना डॉक्टरी से लाप किसी मरीज को नहीं दे यह मेरा ए का सुल टेबलेट यह का सूल c ajuda मिटामिन का कैप्सूल आता है इसके अलबाप def ก unity टेबलेट फैरस अलफIES यह पिलशक एल्यम की काशिति होती है इसके लिण की के दोटा ही की आपकाट मिलिगां की होती इसके आलबबाबार इक जाते है ये एaltetव स्कति है यह यूरिफीजयम हो सकती है जो भी जन्रीक अवैलेबर आपके पास है वह हो सकती है यह जिसे भूट लगने के लिए दिया जाता यह ची अब एफकर ना आवश्यक लाफ वह है टोपिकल प्रिपेर्शन के लिए जिसमें क्रीम तता ओइंटमेंट से इसमें सबसे पहला होगा ओवीडियून आइडिन ओइंटमेंट जिसको आप बिटाइडिन के नाम से जानते हों चोट लगने पर फ्रेस चोट पर इसको लगाए जाता है कहीं गाव हो जाती से जल्दी से गाव ठीक हो जाए उसमें जलन दर्द महसूस नहीं हो अगली क्रीम है सौफ्रा माइसिन क्रीम जिसमें फ्राम मैसेटिन कंटेंट होता है डाइकलोफिनेक जेल जिसको दर्द के लिए दिया जाता है डाइकलोफिनेक इस प्रेबी आपको रखना जरूरी है अना कि महेंगी एक दूपीस आपको रखना जरूरी है कुछ इस्टेरोइड में क्लोबेटासॉल क्रीम इस्टेरोइड के साथ एंटिवाइटिक क्लोबेटासॉल जेंटामाइसिन यह कुछ क्रीम है जो फंगल इंफेंस को ठीकन एक लिए दी जाती है अब कुछ सेंपू जाता सोप भी है किसी को अगर सिर में बहुत ज्यादा डेंडर्फ हो गया तो इसके एक दूपीस जरूर से रखें किसी महेला को या बच्चे को सिर में जूएं हो गई हो उसके लिए परमेत्रीन सोप या लोशन आपको रखना जरूरी है और एंटिसेप्टिक लोशन के र इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है यह दिया जाता है जब किसी को इंजेक्शन लगाने बाद वहां पे गाठ हो जाती है अगला ग्रूप है जिसमें हम आईड्रोप के बारे में जानेंगे आखों से रिलेटेड अगर समश्या होती तो उसमें दवाईयां कौन-क इसके अलावा रेड़ कलर ये लोग दोनों हो सकते हैं वह होते हैं क्लोराम फेनिकोल के कैप्सुल उसको को टोड़कर आखों में डाला जाता है वहां भी रखना है इसके अलावा शिप्रोफ्लोक्सिन लिए डेक्सामेथासोन कोंबिनेशन की आईड्रोप टोप्रमाइसि आईड्रोप दी जाती है जिससे कि एक बार दर्थीक हो जाए फिर अप्थर में डोक्टर को बता दे तो फलबिपोफेन आईड्रोप भी आपको रखनी है ये ड्रोप्स के बारे में जाने तो अगर किसी को कान में पानी चला गया या किसी कान से फंगली इंफेक्शन हो ग आते हैं तो इस नाम की ड्रोप को रखना है साथ एक कान में बेक्ट्रील इंफेक्शन हो तो शिप्रोफ लॉक्स इंडेक्सा में तो सुन दी जाती है और कान में दर्थ हो रहा है कुछ समझ नहीं आ रहा है तो ओटेक ऐसी नाम की टेबलिट आती है इसको कान में डाल दे उसमें लिगनोकेंड होता है तुरंत ही उसका दर्थ ठीक हो जाता है इस तरह की इरडोप रखनी है अब महीलों में प्रियोग ली जाने वाली कुछ दमई है उसको भी हम यहां पर जान लेते हैं महीलों में ज्यादा था जो टेबलेट मेडिक रिस्टोप आके मांगी जात है इसके लगा कुछ कॉंट्रासेप्टिव मेडिसिन है जैसे कि माला एन माला डी ओवराल एल ओवराल जी यह डिमांडिक एकोडिंग रख सकते हैं और किसी महिला को ज्यादा ब्लेडिंग हो री पीड्स के दरा उसको रोकने के लिए ट्रेनेक्सिमिक एसिड यह रखें य इसमें सबसे प्रमुक है जो विक्स वेपोरब है जो काम सर्दी खासी में बच्चों को दिया जाता है बड़ी प्रियोग लेते विक्स का इनहेलर है आयोडेक्स टाइगर बाम इनों के पाउच पेट में जब गेस बन जाती है वह तब दिये जाते हैं इनों की बोटल भी रखनी होती है इसके अलावा महिलाओं के प्रियोग के लिए सेनेटरी पेड्स कुछ बच्चों के लिए डाइपर्स पूर्सों के प्रियोग के लिए कॉंडॉम्स यह अलगले ब्रेंट के आपको रखने आवश्यक है साथ पूर्सों में दी जाने के लिए सिगनाफिल टे बेंड पट्टी भी आपको रखने होती है वाटर प्रूफ और जनरल पट्टी दो नगी तिए इसलिए और बेंडें यह जनरल आइटम एरिये टो इरिये अलग हो सकते हैं अगला पीडितृतिक मेडिसिन बच्चों में कौन-कौन सी दविया रखी जाती है उसमें भी सभी गुरूप को मैंने क्साथी ले लिया है सभी सीरॉप अगुलेबल है जिसमें पैरासेटामॉल सिरॉप ये कंपलसर ही है साथ ही पैरासेटामॉल के साथ मेफेनमीक ऐसीड कॉमिनेशन की ड्रॉप तर सिर्फ ये दोनों बहुत जुरुरीब के बच्चों अखार के लिए दिये जाता है इसके अलावा नियो पेप्टिन सिर्प तथा ड्रोप पेट समझ देशा समझ यह को लिकेड ड्रोप जो पेट में दर्द होने पर बच्चों को दी जाती है फिगोलेक्स ड्रोप यह बच्चों में जो कॉंस्टिपेशन ने उसको ठीकने लिए दी जाती है आईबू जैसिक प्लस सिरफ सेट्रीजीन सिरफ साथ एंटी कोल्ड जिसमें विकोरिल ड्रोप तता सिरफ दोनों हो सकती है इस पोरलेक्स सेचेट जो लेक्टिक एसीड सेचेट बेसलिस के सेचेट दस्त में दिये जाते हैं और दस्त को रोखने के लिए कुछ एंटिबाइटिक दवई हैं जिसमें और फ्लोक्स ओर्णेजोल दवा प्रमुख है और अधर एंटिबाइटिक में एमोक्सिसलिन क्लेवनिक एसीड कॉमिनेशन की सिरफ एजित्रोमाइसिन की सिरफ जो हांडेट ता टू हंडेट मिलीगां दोनों स्ट्रेंज माती दोनों अगला ग्रूप है एड्रेंटिक दवईयों का इसमें आपको टेबलेट रखनी जिसमें वैसे दो एंटिबाइटिक बहुत ही ज्यादा है पांस एचे मुख्य आंटिबाइटिक जो मैं आपको बता दू पहली एंटिबाइटिक की एजित्रोमाइसिन टेप्लीट जो पां यहां सभी टेब्लेट्स एंटिबाटिक रूप में रखनी होती है जिसे कि आवसकता पंड़े पर मरीज को दी जा सके और यहां पर एक सीरप में सीरप पीछे रहे थी मेरे यहां पर मैं आपको बता दू यदि केसी बयवयक्ति को यूरियन का इंफेक्शन हो गया पैसा में जलन हो रही हो उसे नोफ्लोक्ससीन के साथ में यूरिनेरी अलकलाइजर दवा भी दी जाती है जो सिट्राल का नाम से फेमस है अगला गुरूप है कप शिरप का रदी केसी को बहुत ही ज्यादा खासी चल दी तो कौन कौन सी दवई दी जाए जो हमें रखना आवे सके उस दोता है तीसी दवा चीशे एक्सप्रेक्टोर रेंट को प्रियोग लेते किसी को कफ जम गया वेट कप में इसका देते हैं जो है अगली जो दवा है वह सालबूटामोल किसी को स्वांस फूलने के साथ में अगर खासी चल रही है तो उसे दिया जाता है और खिशी को सूख मेडिकल इस्टोर पर होना बहुत ज्यादा आविशक है यह मस्ट नीडेर मेडिसिन अब अगले एक दू ग्रूप की दवाइं बता रहा हूं वह सिर्फ उन्हीं मेडिसीन या मेडिकल इस्टोर पर होना चीए जिस पर कोई नर्सिंग स्टाप साथ में प्रेक्टिस कर रहा यहां पर मगता दूँ वह है इंजेक्टेबल में सबसे प्रमुक इंजेक्शन है वह यहां पर कवर कर रहा हूं जिसमें टीटी का इंजेक्शन डाइकलोफिनेक इंजेक्शन पेंटाप्राजोल इंजेक्शन ओंडेन सेट्रोन इंजेक्शन एविल इंजेक्शन डेक्सोन इंजेक्शन डेरिफाइलेन इंजेक्शन या डेरिफाइलेन में इटोफाइलेन थियोफाइलेन कॉम्बिनेशन होता है जैसे जो स्वास चड़ती है विक्तिकों अस्तमे के प्रेसेंट होते हैं उसी को इसे दिया जाता है इसके लाव मल्टी वीटामिन इंजेक्शन हो जो तबलन को ठीक करते लाइग इनजेक्शन इसके लाव विटगोवॉक्यक्स कई जॉट्छालों में दिया जाता है कुछ नॉर्मल से एंटिब्याटिक इंजेक्शन जिस से 40-25% यहां तो मेनली प्रियोग लीज आने वाले इंफ्यूजन ने इसके अलावा कुछ एंटिबाइटिक 100 ml के इंफ्यूजन आते हैं वह है उसमें मेट्रो निडाजोल इसके अलावा कुछ आइटम और है जिसमें आईवी सेट केन्यूला बटर फ्लाई सीरिंज यह रखना आवज सके और इसमें इंसुलीन सीरिंज वह सभी मेडिकल इस्टोर पर होने चाहिए कोई पैसेंट मांगे वह खाली नहीं जाए तो इस परकार से लगबग 160 तरह की आवज सके और कुछ एडिशनल दवाई जो मैंने लाशन बताईए वह अगर कोई प्रेक्टिस करते हैं नसींग स्टाफ हो तो उन्हें रखना आवज सके और यदि कोई व्यक्ति मेडिकल इस्टोर होस्पिटर के पास में या डॉक्टर के पास में खोलता है या उसके नज वीडियो को अंतक देखने के लिए आपका तैया दिल से धन्यवाद मिलते हैं किसे नए वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त्रें मस्त रहें